नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका दोस्तों आज के वीडियो में हम सिष्टासार यानि सिष्टता पूर्ण आचरण और वेवार का तोर तरीका जीवन में अच्छे सिष्टासार बहुत आवश्यक है क्योंकि वे हमें समाज में अच्छा वेवार करने में मदद करते हैं अच्छे सिष्टा सार हमें सारवजनिक इस्तान पर लोगों का देल जीतने में मदद करता है इसलिए एक अच्छा और सिष्ट वेवार एक अध्वित्य वेक्ती बनाने की समता रखता है तो आज के वीडियो में हम सिश्टा सार के उन 20 नियमों के बारे में अध्यन करेंगे जो व्यक्ति अपने जियोन में अपना कर सिश्टा सार को फॉलो कर सकता है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं शिश्टा सार में ऐसी सकती है कि मनों से किसी को बिना कुछ लेंदेन किये अपने और परायों को सरदा भावना और आदर का पात्र बना जाता है से हर्द्यता एक ऐसा गुण है जिसमें एक साधारन स्रेणी का वेक्ति भी अनेक लोगों का प्यारा मित्र और घनिष्ट सखा बन जाता है अंग्रेजी में एक कहावत सुनी होगी मैनर मैक्स एमैन अतर्त मनुष्य का परीचे उसके सिष्टा सार बैठने उठने बोलने खाने पीने के ढंग से मिलता है खेद का विशे तो ये है कि आजकल सिष्टा सार की भावना गड़ती ही जा रही है और खासकर अनेक नव यूकों में ऐसा देखने को मिलता है दस वर्स की आयू से पहले बच्चों को सिष्टा सार की ये बीश नियम सीख लेने चाहिए सिष्टा सार पारिवारिक सिक्सा होती है जो बच्चों की जिन्दगी पर परबाव डालती है इसमें ये साबित होता है कि बच्चों की पारिवारिक शिक्षा सपल हुई है ना हुई है तो चलिए हम से इस्टासार के इन 20 नियमों के बारे में जानते हैं जिसमें पहला नियम है दूसरों से सवाल पूछने से पहले कृप्या सब्द का परियोग करें अन्य लोगों से कुछ पाने के बाद धन्यवाद जरूर कहें आपाद इस्टती को छोड़ कर बड़े लोगों को बात करने करते समय न टोकें अगर ससमुच किसी व्यक्ती से बात करनी पड़े तो सबसे पहले माप कीजिये बोले अगर एक काम करने का फैंसला बहुत मुश्किल से किया जाता है तो इसे करने से पहले माप की राय वह अनुमती लेनी चाहिए दूसरे लोगों तुमारी नफरत पर चिंता नहीं करते इसलिए तुम आलोचना की बातें केवल दोस्तों से कह सकते हो सबी लोगों को बताने की जरूरत नहीं है अन्य लोगों की ओवर क्रिटिकल मत करो और उनकी परसंचा कर सकते हो जब दूसरे लोगों लोग तुमें नमस्ते कहते हैं तो सिश्टासार के साथ उनका जवाब दो फिर उने भी नमस्ते कहो एक मेहनत के रूप में तुम्हें मेजवान का धन्यवाद देना चाहिए किसी कमरे में अंदर जाने से पहले दर्वाजा खट-कटाना चाहिए फौन करते समय सबसे पहले अपने बारे में बताओ फिर किसी से बाचीत करने को कहो उफार लेने के बाद धन्यवाद कहना चाहिए बड़े लोगों के सामने गालिया मत दो दूसरे लोगों से बुरी बातें मत करो किसी इस्तिती में अन्य लोगों का उफास मत करो कारेकरम देखते समय सांत रहो साइद तुमारे लिए ये कारेकरम बोरिंग हो लेकिन मंच पर अभीनेत्री ससमोच कोशिस कर रहे हैं किसी को टक्कर मारते ही माफी मांगनी चाहिए खासी करते या सिंक मारते समय अपना मुहों कवर करो दरवाजे से गुजरते समय थोड़ा इंतजार करो और पीछे के लोगों के लिए द्वार कोलो जब माबाप अध्यापक या पडोसी को काम में वेस्थ होते हुए देखें तो पूछो कि क्या तुम मेरी मदद चाहिए क्योंकि मदद देते समय तुम भी कुछ सीख सकोगे तो दोस्तों ये 6 सार के 20 नियम है जिनने आप जीवन में अपना कर अपने जीवन को एक अवल दर्जे का चरित्र प्राप्त कर सकते हैं उमीद करता हूँ वीडियो फसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद जयेंद वन्दी मांत्रम